नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Kisan Express में। किसान साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे गेहूं की अधिक पैदावार के लिए आपको क्या करना चाहिए। आज की वीडियो में आपको एक ऐसा फार्मूला बताएंगे जिसके द्वारा आप निश्चित तौर पर जो आपकी गेहूं की पैदावार है वो बढ़ा सकते हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। किसान साथियों, अगर बात की जाए गेहूं की खेती की, तो पूरे भारतवर्ष के अंदर गेहूं की एक अच्छी खासी खेती की जाती है। जब भी हमारे किसान गेहूं की खेती करते हैं उनके मन में सदैव यही प्रश्न रहता है कि हम अपने खेत से जो अधिक से अधिक उत्पादन किस प्रकार ले सकते हैं। किसान साथियों, उसके लिए आप गेहूं की जो आपकी फसल है उसके अंदर खाद डालते हो, मल्टी न्यूट्रिएंट डालते हो किसान साथियों, लेकिन फिर भी आपकी फसल के अंदर कुछ न्यूट्रिशन की कमी रह जाती है। उसको पूरा करने के लिए आपको क्या करना है, जब भी आपकी गेहूं 60 से 70 दिन की हो जाती है तो जो आपकी गेहूं का तना है उसमें गांठें बनना शुरू हो जाती है। ठीक उसी समय जो आपकी गेहूं की फसल है उसको न्यूट्रिशन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। किसान साथियों, 60 से 70 दिन की गेहूं के अंदर अगर आप कोई भी फर्टिलाइजर्स डालते हो, ड्रिंचिंग करते हो उसकी, तो जो आपका पौधा है गेहूं का वो उसको पूरी तरह से अपटेक नहीं कर पाता, क्योंकि इन दिनों के अंदर सर्दी अत्यधिक होती है। ज़्यादा सर्दी में कोई भी पौधा, कोई भी फसल भूमि से अपना जो न्यूट्रिशन है प्रॉपर वे से ग्रहण नहीं कर पाती। इसलिए इस समय पर आपको एक मल्टी न्यूट्रिएंट का स्प्रे करने की आवश्यकता होती है। किसान साथियों, अगर बात की जाए इस समय जो आप मल्टी न्यूट्रिएंट का स्प्रे करते हो, आज की वीडियो में हम आपको जो स्प्रे बताने जा रहे हैं वो हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार द्वारा रिकमेंडेड है। हमने भी उसको यूज किया है जिसके काफ़ी शानदार रिजल्ट है। किसान साथियों, अगर बात की जाए इस स्प्रे की, तो 60 से 70 दिन की गेहूं की फसल के अंदर आप एन पी के उन्नीस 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 एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसके अंदर आपका नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों जो मुख्य पोषक तत्व हैं इसके अंदर आपको मिलते हैं। किसान साथियों, इसके साथ साथ आप लगभग डेढ़ सौ ग्राम में जिंक EDTA plus दो किलो यूरिया प्रति एकड़ के हिसाब से, आपको एक बार फिर बता देते हैं, प्रति एकड़ के हिसाब से आपको एक किलोग्राम एन पी के उन्नीस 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 लेना है, या फिर अगर आपके यहाँ उन्नीस उन्नीस अवेलेबल नहीं है तो आप एन पी के बीस बीस और बीस ले सकते हैं। इसके साथ साथ आपको 150 ग्राम जिंक EDTA का प्रयोग करना है और 2 किलोग्राम यूरिया का प्रयोग करना है। किसान साथियों, आप इन तीनों फर्टिलाइजर्स को मिलाकर 150 लीटर पानी के अंदर प्रति एकड़ के हिसाब से अगर स्प्रे करते हैं तो निश्चित तौर पर जो आपका गेहूं की पैदावार है वो बढ़ती है और इसके साथ-साथ जो आपके प्रोडक्शन होगा, जो आपकी गेहूं होगी, उसकी जो गुणवत्ता है वो उसमें काफ़ी हद तक सुधार होता है, क्योंकि इसके अंदर जो आपके जितने भी आपको न्यूट्रिशन चाहिए वो आपको मिलते हैं। अगर जिंक की डेफिशिएंसी के कारण आपके गेहूं के अंदर पीलापन आ गया है तो EDTA zinc के कारण वो जो पीलापन है वो भी समाप्त हो जाएगा और जो आपकी पैदावार है निश्चित तौर पर बढ़ेगी। लेकिन किसान साथियों, हमें इसके साथ साथ आपको यह बताना चाहते हैं, हमने भी यूट्यूब पे वीडियो देखे हैं, कुछ हमारे यूट्यूबर साथी हैं क्या बोलते हैं कि जो आपका गेहूं का उत्पादन है वो दो गुना कैसे करें। तो इन इन जो फर्टिलाइजर्स हमने आपको वीडियो में बताए हैं, इनसे जो आपके गेहूं का उत्पादन है दो गुना नहीं हो सकता, लेकिन उत्पादन इंक्रीज अवश्य होगा, ये शर्तियाँ है। और इसके साथ साथ जो आपका गेहूं का प्रोडक्शन होगा उसकी गुणवत्ता अवश्य सुधरेगी। किसान साथियों, आशा करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। फिर भी इस वीडियो से संबंधित आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आने वाली वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।